वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर which is the part of study for civil services. दोस्तों Ro Aro 2023 के एग्जाम के लिए Ro Aro परीक्षा यानी समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी जो एग्जाम यूपीपीएससी आयोग करवाता है, तो इसके हम Previous Year Questions देख रहे थे। Previous Year Question की हमने सीरीज स्टार्ट की है जिसमें हम सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चंस को कवर कर रहे हैं। हमने यूपी जी के पढ़ लिया है, इसके बाद हमने इकोनॉमिक्स पढ़ लिया था, फिर हमने इन्वायरमेंट पढ़ लिया था और नेक्स्ट अब हमने स्टार्ट किया है जियोग्राफी। ज्योग्राफी यानी कि भूगोल के प्रश्न हम अब देख रहे हैं। तो भूगोल के कुछ प्रश्नों को हमने देख लिया था, इसका फर्स्ट पार्ट आ चुका है, जिन्होंने भी नहीं देखा है चैनल पर जाकर देख सकते हैं, आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। न्यूली एडेड वीडियो के नाम से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसमें सारे प्रीवियस वीडियो मिल जाएंगे। अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो एक बार प्रीवियस वीडियो भी ज़रूर देख लें, तो वो सारे सेक्शन भी आपके कवर हो जाएंगे। अब लास्ट वीडियो में हमने ये वाला प्रश्न देखा था 22 नंबर का, इसके आगे के प्रश्नों को चलिए देखते हैं। अगला प्रश्न है, यहाँ पर फिर से जोड़ी मिलान दिया गया है, लेकिन यहाँ पूछा है कौन सा सही सुमेलित नहीं है। एक तरफ संस्थान दिए हैं, दूसरी तरफ उनकी अवस्थिति दी है। तो राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र गाजियाबाद में है, भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर में है, लेकिन भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान गोरखपुर में नहीं है, तो यही वाला सही हो जाएगा क्योंकि हमें जो सही नहीं है, जिसका मिलान गलत दिया गया है वो चुनना है। और भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान लखनऊ में है, औषधि वाला भी लखनऊ में है और यहाँ वनस्पति वाला भी लखनऊ में है। इसके बाद अगला प्रश्न है, भारत के प्रथम जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना को कब लागू किया गया था? तो प्रथम जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना जो है ये 2008 में लागू हुई थी। अगला प्रश्न है, वाणिज्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? सही कथन बताना है। यह व्यवसाय का क्षेत्र है जो विनियम की सुविधा के लिए सभी बाधाओं को दूर करने में सहायक करता है। दूसरा कथन दिया गया है कि यह उपभोक्ताओं तक उत्पादों को वितरित करने के कारकों से संबंधित है। तो यहाँ पर दोनों ही कथन वाणिज्य यानी व्यापार से संबंध में सही दिए गए हैं। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यूरोप में राइन नदी के संदर्भ में कौन से कथन सही है? राइन नदी उत्तरी जर्मनी की औद्योगिक गतिविधियों के लिए महत्वपूर्ण मार्ग है। दूसरा कथन दिया गया है, रॉटरडैम का बंदरगाह राइन नदी के मुहाने पर स्थित है। नीचे दिए गए कूट में सही उत्तर का चयन करना है। तो हमें यहाँ सही कथन बताना है, तो सही कथन दूसरा हो जाएगा, पहला कथन गलत हो जाएगा, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मैंग्रोव क्षेत्र गोदावरी क्षेत्र गोदावरी नदी के डेल्टा पर अवस्थित है? तो कोरिंगा क्षेत्र जो है ये यहाँ पर अवस्थित हो जाएगा, इनमें से बाकी ये तीन गलत हैं। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद निम्नलिखित में से कहाँ पर है? तो अभी पिछले प्रश्न में ही मिल गया है, लखनऊ में है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रामसर आर्द्रभूमि स्थल भारत के किसी राज्य में स्थित है?
होकेरा आर्द्रभूमि, त्योमोरेरी झील और बुलर झील। तो पॉइंट कैलीमेरे वन्यजीव और पक्षी अभ्यारण्य जो है, ये जो है, ये रामसर आर्द्रभूमि है, रामसर कन्वेंशन वेटलैंड से संबंधित है और ये ईरान का एक शहर है। इस पर एक कन्वेंशन हुआ था, उसी के नाम पर इसको रामसर आर्द्रभूमि स्थल ऐसे कहा जाने लगा। तो कई सारे स्थल हैं भारत में जिनमें से ये एक है, ये यहाँ पर पॉइंट इसका सही उत्तर हो जाएगा, पॉइंट कैलीमेरे वन्यजीव और पक्षी अभ्यारण्य। अगला प्रश्न है, प्रशांत महासागर में स्थित गैलापागोस द्वीप समूह के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? इनकी उत्पत्ति ज्वालामुखी गतिविधि के द्वारा हुई है और दूसरा दिया गया है ये दक्षिण अमेरिका राष्ट्र पेरू का हिस्सा है। तो ये पेरू का हिस्सा तो है नहीं, तो पहला वाला कथन सही हो जाएगा, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पाकिस्तान में ग्वादर बंदरगाह निम्नलिखित में से किस प्रांत में स्थित है? ये काफ़ी चर्चा में रहा, बलूचिस्तान में इसकी अवस्थिति हो जाएगी, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अफ्रीका में विक्टोरिया झील के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? यह झील चार देशों से घिरी है और दूसरा कथन दिया गया है यह अफ्रीका भ्रंश घाटी में स्थित है। तो दूसरा कथन बिल्कुल सही दिया गया है, सही कूट का हमें चयन करना है, पहला गलत हो जाएगा, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है, जिसका मिलान सही नहीं दिया गया वो हमें चुन लेना है। उत्तर प्रदेश के जिले दिए गए हैं और स्थान दिए गए हैं। बटेश्वर आगरा में है, सही है। देवा शरीफ जौनपुर में है, ये गलत हो जाएगा। संकेसा फर्रुखाबाद में है और बिठूर कानपुर में है। तो कुछ स्थानों के नाम जो प्रसिद्ध हैं किसी न किसी चीज़ के लिए और उनके जिलों के नाम दिए गए हैं। तो यहाँ से आपको एक चीज़ क्लियर हो जाती है कि आपको उत्तर प्रदेश के सारे जितने भी तीर्थ स्थल हैं या फिर औद्योगिक केंद्र हैं वो सब पढ़कर जाना है कि कौन सा किस ज़िले में है। अगला प्रश्न है, व्यापार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर कौन सा कथन सही है? निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही दिया गया है? दो कथन दिए गए हैं, यह मांग और आपूर्ति दोनों का प्रतिनिधित्व करता है, तो बिल्कुल सही है। व्यापार क्या है? व्यापार मांग और आपूर्ति पर ही निर्भर होता है, यह केवल मांग के पक्ष से संबंधित है। तो दूसरा कथन तो गलत हो जाएगा, पहले वाला का विरोध ही कर रहा है, केवल एक सही होगा। अगला कथन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है? तो भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है बुलर झील, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, तमरिया जनजाति भारत के किस राज्य में पाई जाती है? तमरिया जनजाति झारखंड राज्य से संबंधित है। ये जातियाँ, जनजातियाँ, लोक नृत्य, लोकगान, ये सब आपको पढ़कर जाना है, ये बहुत पूछे जाते हैं एग्जाम में। अगला प्रश्न है, अलास्का के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? यह संयुक्त राज्य अमेरिका का तेल उत्पादक राज्य है, तो बिल्कुल सही है, यूएसए के अंदर आता है। इसे अठारह सौ सड़सठ में रूसियों से खरीदा गया था। दूसरा कथन भी सही दिया गया है, दोनों ही कथन सही हो जाएंगे। अगला प्रश्न है, यहाँ पर फिर राज्य दिए गए हैं और राज्य के गर्म झरने दिए गए हैं। हिमाचल प्रदेश का मणिकर्ण है, सही सम्मिलित नहीं है वो बताना है, तो ये बिल्कुल सही है। उड़ीसा का ताप्ता पानी है, महाराष्ट्र का वज्रेश्वरी है और गुजरात का नारायणी है, तो ये वाला गलत हो जाएगा। गुजरात, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, गुजरात का नारायणी। अगला प्रश्न फिर जोड़ी मिलान पर दिया गया है, मिट्टी दी गई है और राज्य दिए गए हैं, तो अब इसमें से कौन सा सही है? जलोढ़ मिट्टी कहाँ पर है? जलोढ़ मिट्टी उत्तर प्रदेश में पाई जाती है। काली मिट्टी का क्षेत्र कौन सा है? महाराष्ट्र का हो जाएगा। लाल मिट्टी का क्षेत्र हो जाएगा आंध्र प्रदेश और मरुस्थलीय मृदा राजस्थान में पाई जाएगी। तो एकदम ये सही मिलान कर लेंगे आराम से। अगला प्रश्न यहाँ पर दिया गया, केंद्रीय औषधि एवं सुगंध पौधा संस्थान कहाँ पर है? ये भी स्टार्टिंग में ही बताया, लखनऊ में है। वनस्पति संस्थान भी यहीं पर है लखनऊ में। अगला प्रश्न है, इंडोनेशिया के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? अब इंडोनेशिया के बारे में कुछ कथन दिए गए हैं। इसमें पंद्रह हजार से अधिक द्वीप शामिल हैं। तो इंडोनेशिया सबसे बड़ा द्वीप समूह बनाने वाला एक क्षेत्र है, सबसे ज़्यादा द्वीप समूह है, तो पंद्रह हज़ार से अधिक द्वीप शामिल हैं। इसके कई सारे द्वीप तो डूब चुके हैं। इसमें 150 से अधिक सक्रिय ज्वालामुखी भी हैं। तो दोनों ही कथन यहाँ सही दिए गए हैं। नाइजर रामतिल की फसल एक तेल की फसल है। इसके बीजों की, बीजों में तेल की मात्रा कितनी पाई जाती है? तो इसके जो बीज होते हैं इसमें सैंतीस से सैंतालीस परसेंट तक ऑयल निकाला जा सकता है, ऑयल होता है। भारत में राष्ट्रीय उद्यानों एवं वन्यजीव अभ्यारण्यों के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? राष्ट्रीय उद्यान की सबसे अधिक संख्या मध्य प्रदेश में है। दूसरा कथन दिया गया है, वन्यजीव अभ्यारण्य की सबसे अधिक संख्या अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। तो ये दोनों ही कथन बिल्कुल सही हैं। सबसे ज़्यादा अगर नेशनल पार्क देखिए तो मध्य प्रदेश में है, सात हैं, और अंडमान निकोबार में सबसे ज़्यादा अभ्यारण्य हो जाएंगे। अगला प्रश्न है, फसल चक्र के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? गहरी जड़ों वाली फसलों के बाद उसी तरह की फसलें उगानी चाहिए, फलीदार फसल के बाद बिना फली वाली फसल लेना चाहिए। तो यहाँ पर दूसरा कथन सही है, पहला वाला कथन गलत हो जाएगा, केवल दूसरा हम सही उत्तर चुन लेंगे। इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए, उन्हें कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। अब कालक्रम के अनुसार अक्सर लगाने को पूछा जाता है एक न एक प्रश्न, तो अगर आपको घटनाओं का क्रम याद है, मतलब घटनाओं का काल याद है, कौन से सन में कौन सी घटना घटी थी, तो आराम से लगा लेंगे। जैसे यहाँ दिया गया भारतीयों द्वारा चीनी उद्योग का विकास, रिश्रा में प्रथम जूल मिल का प्रारंभ का जूट मिल का प्रारंभ कब हुआ था, भारत में स्टील का प्रथम बार उत्पादन और बम्बई में प्रथम कपड़ा मिल का प्रारंभ। तो बहुत बेसिक से क्वेश्चन ही है ये। अगर आप इकोनॉमिक्स पढ़ेंगे तो स्टार्टिंग में ही आपको सेकंड चैप्टर में ही ये सारे प्रश्नों का उत्तर मिल जाएगा। यहाँ पर बी ऑप्शन बी वाला सही हो जाएगा। सबसे पहले बम्बई में कपड़ा मिल लगी, उसके बाद रिश्ता का जूट मिल स्टार्ट किया गया, फिर स्टील प्राण जो स्टील प्लांट जो है वो डाला गया और फिर भारतीयों द्वारा चीनी उद्योग का विकास किया गया। अब अगला प्रश्न यहाँ पर देखिए, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से विश्व में मछली का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा देश है? तो सबसे बड़ा उत्पादक हो जाएगा चीन, ऑप्शन बी सही उत्तर है। निम्नलिखित में से किस देश में उसकी कुल ऊर्जा आवश्यकता का निन्यानवे प्रतिशत जल विद्युत से प्राप्त होता है? ये देश है नॉर्वे, 99% ये जल विद्युत से अपनी ऊर्जा प्राप्त करते हैं। अगला प्रश्न यहाँ दिया गया, खनिज और उद्योग दिए गए हैं।
खनिज दिए गए हैं, चूना पत्थर कहाँ पर है? चूना पत्थर सीमेंट, चूना पत्थर से सीमेंट बनता है। कॉपर का यूज़ होता है बिजली के सामान में, बिजली के तार आपने देखे होंगे कॉपर के बने होते हैं। बॉक्साइट का यूज़ करते हैं हवाई जहाज़ के निर्माण में और मैग्नीज का यूज़ करते हैं इस्पात बनाने में। तो ये सारे हमने सही मिलान कर लिए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस द्वीप को वादे की भूमि के रूप में जाना जाता है? तो इनमें से मिंडानाओ जो है ये वादे की भूमि कहा जाता है इसको, लैंड ऑफ प्रोमिसेस। अगला प्रश्न है, इंडोनेशिया निम्नलिखित में से किस देश के साथ भूमि साझा नहीं करेगा? तो ये ब्रुनेई से नहीं करता है, तिमोर लेस्ते, मलेशिया, पापुआ न्यू गिनी, ये सब इंडोनेशिया से लगते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पोलिनेशिया द्वीप समूह का भाग नहीं है? अब ये सब विश्व के भूगोल से प्रश्न पूछे गए हैं। तो टोंगा, तुवालू और ताहिती हैं, लेकिन तिनी, तिनियन जो है ये इसका भाग नहीं है पोलिनेशिया द्वीप समूह का। अगला प्रश्न दिया गया, जीवाश्म ईंधन के बाद भारतवर्ष की ऊर्जा आवश्यकताओं की जो पूर्ति है इसके लिए सबसे महत्वपूर्ण, दूसरा सबसे महत्वपूर्ण स्रोत कौन सा हो जाएगा? तो जल विद्युत, वायु और परमाणु ऊर्जा। इसके अलावा दूसरा जो हो जाएगा ये सौर ऊर्जा हो जाएगा, ऑप्शन डी सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा लौह इस्पात संयंत्र नदी पर अवस्थित नहीं है? तो इनमें से भिलाई हो जाएगा, ये इस पर नहीं है। बाकी ये जो ये है लौह इस्पात संयंत्र नदी, तो एक, एक हिसाब से कहें कि लौह इस्पात संयंत्र हैं बोकारो, जमशेदपुर, भद्रावती। समुद्री चक्रवाती तूफान जो है ये तौकते किस सागर में उत्पन्न हुआ था? तौकते भी कुछ साल पहले ही आया था और ये अरब सागर में है, अरे अरेबियन सी में आया था। यहाँ पर अगला प्रश्न यहाँ पर दिया गया है, फिर जोड़ी मिलान दी गई है देश और राजधानी। एंटीगुआ और बारबुडा की राजधानी सेंट जॉन्स है, डोमिनिका की राजधानी सेंटो डोमिंगा नहीं है तो ये गलत हो जाएगा। अल सल्वाडोर की सैन अल सल्वाडोर है और बहामास की नसाऊ है। भारत में निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारत के लिए, भारत के परिप्रेक्ष्य में देखता है, कौन सा कथन गलत दिया गया है? तो भारत विश्व का सातवां बड़ा देश है, बिल्कुल सही हो जाएगा क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से। जनसंख्या में हम दूसरे स्थान पर आते हैं चीन के बाद, तो दूसरा कथन यही दिया गया, दूसरा स्थान है। इसकी भूमि सीमा का जो विस्तार है लगभग पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है। और चौथा दिया गया सर्वप्रथम सूर्योदय इसके मिजोरम राज्य में होता है, तो ये गलत हो जाएगा, मिजोरम में नहीं होता, अरुणाचल प्रदेश में होता है। अगला प्रश्न है, अब यहाँ फसल दी गई है और देश दिए गए हैं। रबड़ जो है, रबड़ थाईलैंड में सबसे ज़्यादा होती है, सही है। कहवा जो है मंगोलिया में होता है, ये गलत हो जाएगा। जैतून स्पेन में और गन्ना ब्राज़ील में, ये सही दिए गए हैं, ये दूसरा वाला गलत है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा दर्रा पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला में नहीं आता? थाल घाट, भोर घाट, पाल घाट, खैबर घाट दर्रा जो है ये पश्चिमी घाट में नहीं आएगा। ये जो पश्चिमी घाट ये वाला, मतलब यहाँ केरल, तमिलनाडु, महाराष्ट्र ये वाला, इनमें नहीं आता, ये बताना है। तो खैबर दर्रा यहाँ पर नहीं होगा, बाकी थाल घाट यहीं पर है, भोर घाट यहीं पर है, पाल घाट केरल में है, तमिलनाडु, केरल और महाराष्ट्र के ही ये सारे भाग हैं। तो यहाँ ऑप्शन सी सही उत्तर चुन लेंगे। तो यहाँ पर हमने कुछ प्रश्नों को देखा, कुछ और प्रश्न बाकी हैं जिनको अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए आप सभी चैनल के साथ जुड़े रहे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। Thank you for watching this video. मिलेगी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.